नमस्कार दोस्तों, आज हम एक रोमांचक सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। क्या होगा अगर हम अपने दिमाग का 100% उपयोग कर सकें? क्या हम सुपरह्यूमन बन जाएंगे या इसके कुछ और ही परिणाम होंगे? आइए जानते हैं इस वीडियो में। मिथक का पर्दाफाश। सबसे पहले यह जानना महत्वपूर्ण है कि यह विचार कि हम अपने दिमाग का केवल 10% उपयोग करते हैं, एक मिथक है। वैज्ञानिक अध्ययनों ने दिखाया है कि हम अपने दिमाग के लगभग सभी हिस्सों का उपयोग करते हैं और विभिन्न कार्यों के लिए अलग-अलग क्षेत्र सक्रिय होते हैं। दिमाग की कार्यक्षमता। हमारा दिमाग एक जटिल और गतिशील अंग है। इसके अलग-अलग हिस्से विभिन्न कार्यों के लिए जिम्मेदार होते हैं। उदाहरण के लिए, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स निर्णय लेने और समस्या समाधान में मदद करता है, जबकि हिप्पोकैम्पस हमारी यादों को संजोता है। पूरी क्षमता का उपयोग। अगर हम कल्पना करें कि हम अपने दिमाग की पूरी क्षमता का उपयोग कर सकते हैं, तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि इसका क्या मतलब होगा। इसका मतलब यह नहीं है कि हम एक ही समय में हर कार्य कर पाएंगे, बल्कि हमारे संज्ञानात्मक, रचनात्मक और स्मरण शक्ति में अत्यधिक वृद्धि हो सकती है। सुपरह्यूमन क्षमताएं। अगर हम अपने दिमाग का 100% उपयोग कर सकें तो हम अद्वितीय संज्ञानात्मक क्षमताओं के धनी हो सकते हैं। तेज स्मरण शक्ति, जटिल गणनाओं को तुरंत हल करने की क्षमता और किसी भी भाषा को तेजी से सीखने की क्षमता जैसी विशेषताएं विकसित हो सकती हैं। नैतिक और सामाजिक परिणाम। लेकिन इसके साथ नैतिक और सामाजिक परिणाम भी होंगे। अगर कुछ लोग अपने दिमाग का 100% उपयोग कर सकें और बाकी नहीं, तो समाज में असमानता और बढ़ सकती है। इसके अलावा अत्यधिक मानसिक क्षमता का दुरुपयोग भी संभव है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण। विज्ञान के वर्तमान दृष्टिकोण के अनुसार हमारा दिमाग पहले से ही अत्यधिक कुशलता से काम कर रहा है। इसलिए यह कहना मुश्किल है कि 100% उपयोग की परिकल्पना वास्तव में संभव है या नहीं। लेकिन यह विचार हमें हमारे मानसिक और संज्ञानात्मक विकास की संभावनाओं की ओर इशारा करता है। संभावित जोखिम और चुनौतियां। दिमाग की पूरी क्षमता का उपयोग करने के साथ जोखिम भी हो सकते हैं। अत्यधिक मानसिक भार से मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं और अनियंत्रित विचारों का प्रवाह हमें मानसिक रूप से कमजोर कर सकता है। इसलिए हमें संतुलित और स्वस्थ मानसिक विकास पर ध्यान देना होगा। समापन। तो दोस्तों, चाहे यह एक मिथक हो या भविष्य की संभावना, यह विचार हमें हमारे दिमाग की असीमित संभावनाओं की ओर सोचने पर मजबूर करता है। हमें अपने मानसिक और संज्ञानात्मक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए हमेशा प्रयासरत रहना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक और रोमांचक विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।